हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। PGCIL में दोस्तों नई भर्ती निकली है, 800 से ज़्यादा वैकेंसी है और कौन इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकता है यदि आप जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और दोस्तों यदि आप हरियाणा CET ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए बताना चाहूँगा कि फरवरी के महीने में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा। तो ग्रुप डी की तैयारी के लिए नया बैच स्टार्ट हो गया है जिसमें आपको लाइव क्लास मिलेगी, रिकॉर्डेड क्लास मिलेगी, ई बुक और मॉक टेस्ट मिलेंगे, जिसमें जो टीम है हमारी वो गवर्नमेंट जॉब सेलेक्टेड है, सारे के सारे टीचर गवर्नमेंट जॉब सेलेक्टेड है या फुल्ली एक्सपीरियंस्ड है, यानी कि आपको उन लोगों से पढ़ने का मौका मिलेगा जिन्होंने एग्ज़ाम क्रैक कर रखे हैं। तो इसकी फ़ीस रहेगी नौ सौ निन्यानवे और इसकी फ़ीस जैसे ही डेमो ख़त्म हो जाएंगे फ़ीस इंक्रीज हो जाएगी। डेमो इसके आज ख़त्म हो रहे हैं, तो आज रात बारह बजे तक स्पेशल ऑफर है। KTDT online education app install कर लीजिए, डेमो देखिए और आपका दिल करे तो ज्वाइन कर लीजिए। तो दोस्तों अब चलते हैं भर्ती के ऊपर कि कहाँ पर ये भर्ती निकली है, कौन किस कैसे इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो ये जो भर्ती निकली आपकी पावर ग्रिड में निकली है, power grid corporation of India limited, ठीक है, power grid corporation of India limited में ये भर्ती निकली है और इसके अंदर दोस्तों 800 वैकेंसी है। कितनी? 800 वैकेंसी है इसके अंदर। और डिग्री बेस पे फार्म भरे जाएंगे, डिप्लोमा बेस पे फार्म भरे जाएंगे। डिग्री बेस पे तीस हज़ार सैलरी है, डिप्लोमा बेस पे तेईस हज़ार सैलरी है। ऑल इंडिया लेवल की ये वैकेंसी है। लास्ट डेट फार्म भरने की ग्यारह दिसंबर है। फॉर्म आपको ऑनलाइन भरना है दोस्तों, ठीक है। यदि एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए जो फील्ड इंजीनियर है चार सौ रुपये फ़ीस है और जो फील्ड सुपरवाइज़र है उसके लिए तीन सौ रुपये फ़ीस है। S C S T physical handicap है, एक्स सर्विसमैन है, उनकी कोई फ़ीस नहीं है। फ़ीस जिसको भरनी है उसको ऑनलाइन ही फ़ीस अपनी जमा करवानी है। इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो इक्कीस नवंबर से आपके फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं। ग्यारह दिसंबर फॉर्म भरने की लास्ट डेट है, इक्कीस नवंबर से लेके ग्यारह दिसंबर, ठीक है। यदि एज लिमिट की बात की जाए तो मैक्सिमम जो एज लिमिट है वो उनतीस साल है दोस्तों। एज की काउंटिंग ग्यारह बारह दो हज़ार बाईस, ग्यारह बारह दो हज़ार बाईस को की जाएगी। यहाँ पे यदि हम पोस्ट की बात करें तो फील्ड इंजीनियर ईई पचास पोस्ट है दोस्तों। बीटेक होनी चाहिए इलेक्ट्रिकल में, एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। फील्ड इंजीनियर ईसीई पंद्रह पोस्ट है, बीटेक होनी चाहिए ईसीई में और एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। फील्ड इंजीनियर आईटी तो पंद्रह पोस्ट है, बीटेक होनी चाहिए कंप्यूटर साइंस या आईटी, या साथ में एक साल का एक्सपीरियंस। फील्ड सुपरवाइज़र इलेक्ट्रिकल 480 वैकेंसी है, डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, एक साल का एक्सपीरियंस। फील्ड सुपरवाइज़र ECE 240 post है, डिप्लोमा होना चाहिए ECE engineering में और एक साल का एक्सपीरियंस, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो ये पोस्ट आपके सामने 800 वैकेंसी है, ठीक है, और पांच प्रकार की ये पोस्ट है, ठीक है। और <clears throat> यदि हम कैटेगरी वाइज बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज वैकेंसी अलग अलग से लिख रखी है, ठीक है। जो फील्ड इंजीनियर है उसको इंटरव्यू बेस पे कंप्लीट किया जाएगा और एक रिटन एग्ज़ाम भी कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है, यदि लार्ज नंबर ऑफ एप्लीकेशन, यदि फॉर्म ज़्यादा भरे जाते हैं तो, ठीक है। Written exam 50 question technical, 25 question aptitude, फिर इंटरव्यू फील्ड इंजीनियर पोस्ट के लिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्ज़ाम, ठीक है। तो ये प्रोसेस रहेगा। इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ना पीडीएफ, वो मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और 21 नवंबर से फॉर्म स्टार्ट है, तो आप सही समय पर अपना फॉर्म ज़रूर भर लीजिएगा। पावर ग्रिड में भर्ती निकली है, ठीक है। तो और ग्रुप डी का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं दोस्तों, क्योंकि ग्रुप डी के एग्ज़ाम के बेस पर डायरेक्ट नौकरी मिलनी है, इसलिए ग्रुप डी के एग्ज़ाम में तो आपको अच्छी रैंकिंग हासिल करनी ही करनी पड़ेगी, मेरिट में आना ही आना पड़ेगा यदि आप नौकरी चाहते हैं तो, ठीक है। तो KTDT online education app पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। आज रात बारह बजे तक स्पेशल ऑफर है। धन्यवाद।